तेरी रजा क्या है। तो इसी कॉन्टेक्स्ट पे आज चाइना ताइवान हम लोग को एक एक चीज जानना चाहिए कि कोई पूछे तो सही, हम लोग टनाटन चालू हो जाए कि रुके ही नहीं। आज का स्टोरी है चाइना ताइवान रिलेशनशिप। अब बहुत बड़ा इसको लेके इश्यू हो रहा है, शेयर मार्केट गिरेंगे कि नहीं गिरेंगे, हम लोग का लाइफ को अफेक्ट करेगा कि नहीं करेगा। जानने के लिए देखिए मैंने एक कोलाज लगाया था दो चार दिन पहले, is this the season of sequels? Arab Spring आ रहा था पार्ट टू, अब क्या रशिया यूक्रेन पार्ट टू आने वाला है क्या? क्या हम लोग को लाइव सेशन लेना चाहिए? बहुत जनों ने आंसर दिया पर ज्यादा जन आए नहीं, कोई गल नहीं है, फिर भी हम लोग करेंगे। माता में ज्योग्राफी एकदम ठीक से रखिएगा कि ज्योग्राफी ठीक से, मैप ठीक से रहेगा तो क्लियर है। ये रहा बड़ा बड़ा चाइना, चाइना बड्डा सा है, एकदम बड्डा सा चाइना है। नीचे में क्या छोटू सा ताइवान है, बड्डा सा चाइना है, ताइवान छोटू सा है। इन लोग के बीच में एक तो वॉर होने का चांसेस लग रहा है। और एज यूजुअल जिस तरह रशिया यूक्रेन में हुआ था, ताइवान के ऊपर अटैक होगा चाइना का और अमेरिका यूरोप ताइवान को सपोर्ट करेंगे। उसके बाद क्या नतीजा होगा आप लोग को पता ही है। But let us come to this कि हो क्यों रहा है, उसके लिए हिस्ट्री जानना बहुत जरूरी है। चाइना बड्डा सा दिख रहा है, ताइवान छोटा सा दिख रहा है। ये जानने के लिए हम लोग को सत्तर साल पहले जाना पड़ेगा। 1949 में, 1949, ध्यान से सुनिएगा, 1949 में चाइना का बहुत बड़ा लीडर था माओ जेडोंग। जिस तरह हम लोग के महात्मा गांधी है, उन्हीं तरह से 1949 और चाइना में बहुत बड़ा लीडर था माओ जेडोंग। एक ग्रुप था माओ जेडोंग का और एक ग्रुप था काइशेक का, काइशेक जो नीचे में है। तो माओ जेडोंग चाइना के एक बहुत बड़े लीडर थे और एक बड़े लीडर थे काइशेक, काइशेक बहुत बड़े लीडर थे। इन लोग दोनों के बीच में लड़ाई हो रहा था कि कैसे इन लोग चाइना को कंट्रोल करेंगे, कौन एक आदमी चाइना को कंट्रोल करना करेगा। तो इन लोग दोनों के ग्रुप में लड़ाई हो रहा था। माओ जो थे वो थे कम्युनिस्ट, सोशलिस्ट, सीपीआईएम की तरह, और जो काइशेक थे वो कैपिटलिस्ट थे, जिसको अमेरिका यूरोप सपोर्ट करता था। तो दो ग्रुप के अंदर बहुत बड़ा लड़ाई चल रहा था चाइना को कंट्रोल करने का। Taiwan was also part of China. तो दोनों के अंदर लड़ाई चल रहा था। माओ ऑफ माओ जो कम्युनिस्ट थे, सोशलिस्ट थे, और काइशेक जो जो कैपिटलिस्ट थे, दोनों में बहुत, दोनों ग्रुप के अंदर बहुत लड़ाई हुआ। अल्टीमेटली माओ जीता, और माओ जीतने के बाद क्या हुआ, काइशेक को अपना जान बचा के अपना ग्रुप के साथ भागना पड़ गया, और वो भाग के कहां गया, ताइवान गया। तो काइशेक हार गया war, civil war. Civil war कब होता है? जब बाहर का कोई कंट्री अटैक नहीं करता है। सिविल वॉर तब होता है जब अपने आप में लड़ाई होता है आदमी लोग का, अपने ग्रुप कंट्री में ग्रुप का लड़ाई हो जाता है। और उस लड़ाई में माओ जीत गया और काइशेक को हार के भागना पड़ गया। कहां पे? उसको ताइवान में जाके छुपना पड़ा। ठीक है, अब देखिए चाइना जो है, चाइना जो है, ध्यान से देखिएगा जो हम आपको समझा रहा है, जो मेनलैंड चाइना, जो बड्डा वाला चाइना है, जो बड्डा वाला चाइना है वो माओ के पास हो गया, और जो काइशेक है वो ताइवान चला गया और वो ताइवान में बैठ के अपना रूल करने लगा।
जो बड़ा वाला चाइना है, वड्डा वाला चाइना है, वड्डा वाला चाइना बोलता है कि ये ताइवान मेरा ही है, वन चाइना, चाइना भी हम है, ताइवान भी हम है, चाहे काइशक रूल कर रहा हो बट वो मेरा है। और काइशक क्या बोलता है, काइशक बोलता है कि ताइवान में हम है लेकिन चाइना मेरा है, वो मेरा ही है। मतलब गजब वाला बात है। बड़ा वाला मेनलैंड चाइना अगर बोले ताइवान मेरा है तो समझ में भी आता है बात, पर ताइवान बोले कि अगर चाइना मेरा है तो ये बात समझ में नहीं आती। जिस तरह से हम लोग को ये नहीं समझ में आ रहा कि इंडिया बोले कि श्रीलंका मेरा है तो समझ में आता है, श्रीलंका बोले कि इंडिया मेरा है वो बात समझ में नहीं आती है, बात हजम नहीं होती। बट जो भी था तो दोनों बोलते थे कि वन चाइना है और वो बोलता था दोनों मेरा है, ये बोलता था ये दोनों मेरा है, ये भी बोलता था ये दोनों मेरा है। अब बात आ जाता है मेन, क्या मेन आता है बात, अमेरिका यूरोप यूनाइटेड नेशंस किसको सपोर्ट करता है? America Europe United Nations support करने लगा ताइवान को। गजब पागलापन था, गजब पगलापंती है। उनको इतना बड़ा माओ नहीं दिखा, इतना बड़ा चाइना नहीं दिखा, उन लोगों को क्या दिखा कि काइशेक जो छोटा सा ताइवान में है उसके अंदर क्या है, वो कैपिटलिस्ट कंट्री है, अमेरिका यूरोप का कैपिटलिस्ट है। तो उन लोग बोला कि भाई हम लोग को तो ताइवान को सपोर्ट करेंगे। अनबिलीवेबल है, 1949 के बाद 1971 तक ताइवान कोई एक्सेप्ट किया गया वर्ल्ड ने, पूरे वर्ल्ड ने Taiwan as a country as a China मानते थे और चाइना को चाइना मानते ही नहीं थे। मेनलैंड चाइना जो इतना बड़ा हाथी था वो किसी को नहीं दिखता था क्योंकि वो सोशलिस्ट कम्युनिस्ट था। उन लोग बोले हम लोग मेनलैंड चाइना को नहीं मानते, वी एक्सेप्ट ताइवान। बड़ा अनफेयर काम है, एज यूजुअल कुछ ना कुछ होता रहता है। 1971 में यूनाइटेड नेशंस ने पहली बार एडमिट किया ये मिस्टेक, ये गलत है। उन्होंने ताइवान को हटा दिया कि ताइवान को अब हम लोग रिकॉग्नाइज नहीं करेंगे, हम लोग किसको रिकॉग्नाइज करेंगे? We will recognise China, People's Republic of China, जो वड्डा वाला जो चाइना है हम लोग उसको एक्सेप्ट करेंगे और छोटा वाला ताइवान को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, क्योंकि एक ही को एक्सेप्ट कर सकते हो। तो मेनलैंड चाइना को एक्सेप्ट कर लिया, ताइवान को हटा दिया 1971 में। अब आया अमेरिका, अमेरिका तो भी नानु, नानुकुर कर रहा था, लेकिन जो मेनलैंड चाइना है 1979 में, 1979 में मेनलैंड चाइना जो बड़ा वाला माओ वाला था उसने अपना इकोनॉमी खोल दिया। उन्होंने बोला फॉरेन इन्वेस्टर आओ, मेरा इकोनॉमी में रुपया लगाओ, फैक्ट्री लगाओ, अपना प्रॉफिट कमाओ, लेके जाओ, I am there. अब सोचिए इतना बड़ा इकोनॉमी खुल गया अमेरिकन यूरोपियन के लिए। तो अमेरिकन यूरोपियन इकोनॉमी अगर इतना उनको इतना बड़ा मार्केट मिलेगा तो लोग किसको चूज करेंगे, चाइना की ताइवान? अमेरिका भी एक्सेप्ट कर लिया कि चाइना ही भगवान है, चाइना को ही हम लोग मानेंगे, हम लोग ताइवान को कंट्री एक्सेप्ट नहीं करेंगे। So all the countries in the world अभी तक।
सिर्फ तेरह नेशन है, थर्टीन या फोर्टीन बीस होंगे शायद, और उन लोग ही है जिन लोग उन लोग मानते हैं Taiwan as a country. India भी नहीं मानता है ताइवान एज अ कंट्री। तो वर्ल्ड में वन चाइना पॉलिसी है। What does one China policy means? Only one China will be accepted. तो चाइना बोलता है, मेनलैंड चाइना बोलता है हम तो वही, और जो छोटू सा ताइवान है वो भी मेरा ही है, मैंने उसको अलग रह रहा है, वो अलग उसका फाइनेंस मिनिस्टर है, डिफेंस मिनिस्टर, अलग प्रेसिडेंट है, प्राइम मिनिस्टर है, उनका हम लोग से झमेला चलता है, बट वो मेरा ही है, आज नहीं तो कल हम लेगा। सो ताइवान को कोई भी कंट्री एक्सेप्ट नहीं करता है, सब कोई डील करते हैं। आप लोग सोचिए ना, आप लोग made in Taiwan, made in Taiwan, made in Taiwan, सारा इंडिया में मेड इन ताइवान, पूरा वर्ल्ड में सारा आप लोग electronic goods made in Taiwan मिलता है, बट अनइमेजिनेबल है कि हम लोग उसको एक्सेप्ट। बहुत दुनिया में अजीब चीज है हिस्ट्री में, जैसे इंडिया पाकिस्तान कश्मीर है, साउथ कोरिया नॉर्थ कोरिया है, इसराइल पैलेस्टाइन है, ऐसे पेच फंसे हुए हैं जो कभी सॉल्व नहीं हो सकते। उनमें से एक पेच है चाइना ताइवान का। चलिए तो भी तो ठीक हो गया, बड्डा वाला चाइना को एक्सेप्ट कर लिया गया, ताइवान के सब कोई डील करते हैं, पर ताइवान को कोई कंट्री नहीं मानता। जिस तरह से इंडिया और महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र इंडिया का स्टेट है, महाराष्ट्र को कोई कंट्री नहीं मानता है, उन लोग इंडिया के अंदर ही महाराष्ट्र है, सब कोई चुपचाप है कि मेनलैंड चाइना ही मेन है, ताइवान का पता नहीं क्या है क्या है, वो चलता रहता है। यहाँ तक तो बात ठीक थी, चलिए चल रहा था चल रहा था। 1971 वन चाइना पॉलिसी और वन चाइना प्रिंसिपल में एक फर्क है, वो हम बाद में बताएगा आप लोग को। एज I said, अब आता है बात आगे, ट्विस्ट। ट्विस्ट क्या आया? ट्विस्ट आया ये एक डेढ़ महीना पहले। हम लोग के यहाँ पे, हम लोग के यहाँ पे जैसे मोदी जी सबसे इंपॉर्टेंट लीडर है, अमेरिका में जो सबसे इंपॉर्टेंट लीडर है उनका नाम है जो बाइडन। पहले है जो बाइडन, उसके बाद होता है वहां के वाइस प्रेसिडेंट। आज वहां पे वाइस प्रेसिडेंट कौन है? कमला हैरिस, कमला हैरिस इंडियन जो ओरिजिन की है। तो जो बाइडन सबसे इंपॉर्टेंट, उसके बाद कौन है? कमला हैरिस। और third most important leader America में is Nancy Pelosi. Nancy Pelosi is the third most important leader and she is the and Nancy Pelosi is the speaker of the parliament. हम लोग कैसे ओम बिरला है स्पीकर, तो उनके यहाँ पावर है लेकिन इतना पावर नहीं है। अमेरिका में the speaker of the parliament is the third most important powerful leader. अगर प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट को कोई कारण से कुछ हो जाए, उन लोग काम नहीं कर पा रहे, उन लोग they are not able to function, then automatically she becomes the president of America. So Nancy Pelosi is very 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 powerful. उन्होंने एक डेढ़ महीना पहले कहा कि हम इंडो पैसिफिक में घूमने जा रहे हैं, मिलने जा रहे हैं, फ्रेंडशिप को बढ़ाने जा रहे हैं, उसमें हम सब जगह जाएंगे, Singapore, Malaysia, South Korea, Japan, Taiwan भी जाएंगे।
जैसे ही नैन्सी पेलोसी ने कहा कि वो ताइवान जाएगी, चाइना गुस्सा हो गया। चाइना बोलता है तुम ताइवान कैसे जाएगी भाई, क्या हक है तुमको जाने का, मेरे से पूछ के जाओ, वो मेरा बच्चा है, मेरा बच्चा है तो मेरा बच्चा है तू। चाइना बोलता है बच्चा है मेरा ताइवान, हम ऐसे नहीं जाने देगा, तुम जा रही हो मेरे से पूछ के जाओ वहां पे। जैसे महाराष्ट्र में अगर कोई बड़ा मिनिस्टर आता है बाहर से, कोई बड़ा प्रेसिडेंट लीडर आता है अमेरिका से, यूरोप से, तो इंडियन गवर्नमेंट से परमिशन लेके ही तो आएगा। तो बोला कि नैन्सी पेलोसी तुम ताइवान जा नहीं सकती बिना हमारे परमिशन के, और अगर तुम गई, if you go there, Nancy Pelosi को और अमेरिका को धमकी दिया गया, तो हम लोग कुछ भी कर लेंगे, क्योंकि ताइवान मेरे बहुत बगल में है, एकदम मेरा मेरा बच्चा है, अगर वो वहां पे पहुंचेगी, I can not guarantee anything, anything can happen if she lands there. China डेढ़ महीना एक महीना से नॉन स्टॉप चिल्ला चिल्ली कर रहा था, इस बात को लेके धमका रहा था। ठीक है, थर्टी फर्स्ट जुलाई, एकदम लेटेस्ट इंफॉर्मेशन है, थर्टी फर्स्ट जुलाई को नैन्सी पेलोसी ने ट्वीट किया कि हम जा तो रहे हैं, उन्होंने नाम दिया सिंगापुर, मलेशिया, साउथ कोरिया और जापान। ताइवान का नाम नहीं था उसके अंदर, सबका नाम लिया कि ये ये कंट्री में जा रही हूं, पर ताइवान का नाम नहीं लिया। हम लोग को लगा ओ thank God Taiwan नहीं है, बेकार चाइना चिल्ला चिल्ली करता है। क्यों हम लोग को क्यों लगा, हम लोग को क्या फर्क पड़ा? देखो स्टॉक मार्केट बहुत सेंसिटिव है, हल्का सा कोई भी कंट्री में कुछ होता है तो बहुत बड़ा फर्क पड़ता है, और चाइना तो बहुत ही बड़ा है, वो अगर गुस्सा होकर लड़ाई झगड़ा करने लगेगा तो बहुत आफत हो जाएगा। तो उस नैन्सी पेलोसी ने बोला ताइवान का मेरा लिस्ट में नाम नहीं दिखा उसका, एंड एवरीवन वाज हैप्पी। देखिए चाइना पहले ही बोल चुका है, कई बार बोल चुका है कि आज नहीं तो कल हम ताइवान को अपने अंदर रीयूनिफिकेशन करेगा ही, यूनिफिकेशन, रीयूनिफिकेशन, कि जो ताइवान अलग रह रहा है वो अलग रहेगा नहीं, हम अपने साथ ही, मेरा ही पालम, मेरा ही प्रेसिडेंट रहेगा, मेरा ही फॉरेन मिनिस्टर रहेगा, सब कुछ मेरा ही रहेगा वहां पे, आज नहीं तो कल हम करके ही मानेगा। तो, तो जब वो ताइवान का नाम नहीं लिखी अपना, हम लोग खुश हो गए, लेकिन सबको शक था कि ये लिखी नहीं है ताइवान, लेकिन ऐसा हो नहीं सकता, वो ताइवान जाएगी क्यों, जाएगी जरूर। तो आप देखिए इकतीस जुलाई, थर्टी फर्स्ट जुलाई को दो बज के सत्रह मिनट पे ट्वीट आता है, Nancy Pelosi plane is currently the most tracked flight on flight radar 24। एक ऐप है जिससे आप फ्लाइट को ट्रैक कर सकते हो कि हवा में कहाँ पे है। वर्ल्ड में कोई भी फ्लाइट आपको ट्रैक करना हो, नंबर डालिए ऐप पे, आपको वो पता चल जाएगा फ्लाइट अभी कहाँ पे उड़ रहा है। नैन्सी पेलोसी का फ्लाइट हम लोग सब कोई फॉलो करने लगे, सारे जर्नलिस्ट, सारे पॉलिटिशियन सब कोई देखने लगे कहीं वो ताइवान तो नहीं जा रही है। और इतना ट्रैफिक आ गया उसके ऐप पे तो सबको लिखने लगे सर रियल टेस्ट इज क्या फ़्लाइट रडार 24 जो ऐप है वो इतना लोड ले पाएगा? कभी हम लोग जानते ही नहीं थे। अब सारा दुनिया उसको देख रहा है कि वो फ़्लाइट प्लेन जा कहाँ रहा है, प्लेन जा कहाँ रहा है। और एक्चुअल में यही हुआ, सेकेंड अगस्त को उसका ऐप क्रैश हो गया। मतलब वो जो ऐप से सबको ट्रैक कर रहे थे कि वो प्लेन कहाँ जा रहा है। देखिए इस तरह प्लेन दिखाई देता है उसके ऊपर, येलो येलो कलर का इतने सारे प्लेन दिखाई देते हैं, लेकिन रेड कलर का प्लेन भी दिख रहा है जिसमें नैन्सी पेलोसी है। तो सब कोई को देख रहे थे कि कहाँ जा रही है, कहाँ जा रही है। पहले सिंगापुर गई, फिर मलेशिया गई, और अचानक में वो प्लेन ने टर्न लिया। और प्लेन ने टर्न लेके सेकेंड अगस्त को it was clear that the plane was going to Taiwan. Plane ने अपना वो जो था पाथ को चेंज करके it was heading straight to Taiwan. China को तो लग ही रहा था आएगी वो। चाइना एकदम गुस्सा, वो बोला हम नहीं छोड़ेगा। साइबर अटैक चालू कर दिया ताइवान गवर्नमेंट के वेबसाइट्स पे, प्लेन उड़ाने लग गए। और जब धमकी देना चालू कर दिया चाइना ने कि ये आ रही है, हमको कुछ मत बोलना। अमेरिका ने भी अपना फोर्सेस मूव किया। अमेरिका ने अपना नेवी, अपना वॉरशिप, अपने जेट फाइटर्स सब डिफेंस में। एक प्लेन जा रहा है नैन्सी पेलोसी का और नीचे से ऊपर से सब कवर दे रहे अमेरिका के। सेकेंड ऑफ़ अगस्त तो हम लोग को लगा कुछ हो जाएगा, इतना डेडली सीन हो रहा था, पूरा वर्ल्ड देख रहा था फ़्लाइट कहाँ जा रहा है, क्या चाइना कुछ करेगा कि नहीं करेगा। नैन्सी पेलोसी ताइवान पहुँची, उसके प्रीमियर से मिली, दो चार घंटे रही और चली गई। लेकिन चाइना तो गुस्सा हो गया, चाइना तो आग बबूला हो गया, उसका दिमाग एकदम शॉर्ट हो गया, उसका दिमाग खराब हो गया था। उसने तो पहले ही वार्न किया था, ये तो ईगो की बात आ गई, नाक की बात आ गई। वो बोला हम नहीं छोड़ेगा। सेकेंड अगस्त को जैसे ही वो हुआ, शेयर मार्केट क्रैश होने लगे हम लोग के, सबको डर लगने लग गया कि अब तो कुछ ना कुछ गड़बड़ होगा ही। What are the implication, Taiwan जाने का क्या मतलब हुआ, क्या repercussion? China deploy ships and jets and fighter. China ने ताइवान को चारों तरफ़ से घेर लिया। बगल में ही है, छोटू सा है, गुस्सा, फ्यूरियस, एंग्री, उसने चारों तरफ़ से घेर लिया। ये देखो, चारों तरफ़ से घेर लिया है। ये रेड कलर है जो डेंजर जोन है। चाइना ने बोल दिया डेंजर जोन है, मैं यहाँ पे प्रैक्टिस कर रहा हूँ। क्या प्रैक्टिस कर रहा हूँ? लड़ाई कैसे की जाती है, वॉर ड्रिल्स, जैसे फायर ड्रिल्स होते हैं, वॉर ड्रिल्स, मॉक ड्रिल्स करा जा रहा है वॉर को लेके। और ये वॉर ड्रिल्स में कौन कौन है?
Ships, fighter jets, planes, war, naval, सब कुछ। गोली छोड़ रहे हैं, नॉन स्टॉप गोली छोड़ रहे हैं, मिसाइल्स छोड़ रहे हैं बड़ा बड़ा, कितना बड़ा बड़ा मिसाइल हम आपको दिखाता है, कितना बड़ा बड़ा मिसाइल छोड़ रहे हैं। ये देखिए अभी मिसाइल दिखाता हूं मैं कहां से कहा। ये देखो, ये मिसाइल छूट रहा है यहाँ से, ये देखो यहाँ से यहाँ जा रहा है, यहाँ से यहाँ जा रहा है, यहाँ से यहाँ जा रहा है। चाइना अपने यहाँ से मिसाइल छोड़ रहा है और पूरा ताइवान कंट्री के ऊपर से निकल के जा रहा है। निशाना थोड़ा सा इधर उधर हुआ नहीं कि खेला शेष। देखिए यहाँ यहाँ पे मिसाइल आके हिट कर रहे हैं। यहाँ पे चाइना इतना गुस्सा, इतना गुस्सा, उसने बोला मैं छोड़ूंगा नहीं। उसने सब जगह से घेर लिया चारों तरफ से और ताइवान के ऊपर से प्लेन चलाने लग गए, फाइटर जेट जाने लग गए। देखिए हर, जैसे हमारे घर में जब तक हम लोग परमिशन दे कोई नहीं आ सकता, उसी तरह से हर कंट्री के एयर स्पेस के ऊपर जहां पे हवा है वहां पे हम लोग का प्लेन उड़ सकता है, लेकिन चाइना का, अमेरिका का, यूरोप का, पाकिस्तान का प्लेन को हम लोग के ऊपर से उड़ने का परमिशन लेना पड़ता है। चाइना तो कुछ परमिशन नहीं ले रहा, वो इधर उधर इधर उधर जो कर रहा है, अपना प्लेन शिप्स को भेजे जा रहा है ताइवान के ऊपर नीचे, ताइवान के ऊपर। ये देखिए 22 पीएलए, पीएलए मतलब पीपल्स लिबरेशन आर्मी, चाइना अपना आर्मी को बोलता है पीपल्स लिबरेशन आर्मी। बाईस, बाईस प्लेन पीपल लिबरेशन आर्मी के 22 प्लेन चाइना से निकल के ताइवान के एयर स्पेस में चले गए। बाईस बाईस प्लेन, जो करना है उखाड़ लो, हम कुछ नहीं मरेंगे। मिसाइल्स छोड़ रहा है और 5 ब्लास्टिक मिसाइल्स जापान के एरिया में भी जाके गिरे हैं। जस्ट इमेजिन, देखिए जापान में आपको मैप को माथा में रखिए, मैप जब तक आपको करेगा, ये देखिए बगल में जापान है, ऐसे ऐसे मिसाइल छोड़ रहा है, कुछ कुछ मिसाइल तो जापान के कोने में जाके गिर रहे हैं। जैसे बोलते हैं ना आग बबूला हो गया, चाइना ड्रैगन ड्रैगन बोला जाता है, और वो आग उगलने लग गया, तड़ातड़ मारे जा रहा है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा, बाईस, बाईस फ्लाइट को 22 पीएलए गए थे उस दिन। उसके बाद उसने क्या किया, 5 अगस्त परसों multiple Chinese navy ships and air force are coming to Taiwan, multiple आ रहे हैं। 68 चाइनीज वॉर प्लेन एंड 13 वॉरशिप, परसों 22 थे, फिर 68 आ गए, भरे ही जा रहे, बढ़े ही जा रहे, आदमी को बढ़ाया जा रहा है, मतलब मिलिट्री ड्रिल पनिशमेंट के लिए धमका रहा है। जैसे गुंडा लोग होता है, हम लोग के घर के यार हम लोग से गुस्सा हो जाते हैं तो वो हम लोग सिंघम विंघम पिक्चर बहुत सारे पिक्चर में देखते हैं, हम लोग पत्थर मार देते हैं, कोई सामान तोड़ देते हैं, कोई हम लोग का, अ, कैट और डॉग कोई होता है तो उसका पेट को मार देते हैं डराने के लिए, धमकाने के लिए, साइकोलॉजिकल गेम होता है, वही ताइवान कर रहा है। अब चाइना कर रहा है, चाइना एकदम ताइवान को चारों तरफ से घेर के करे जा रहा है। पहले चाइना ने बोला चार दिन का हम ये मिलिट्री एक्सरसाइज कर रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं और छह एरिया में कर रहे हैं। फिर बोला पाँच दिन का करेंगे और सात एरिया में करेंगे। पहले चार दिन था सात तारीख तक, फिर बोला पाँच दिन करेंगे, सात एरिया में करेंगे और मल्टीपल अटैक, मल्टीपल शिप्स और प्लेन, नॉन स्टॉप, नॉन स्टॉप, एक के बाद एक के बाद। आप सोचिए अगर आप लोग ताइवान में होगे तो डर लग जाएगा कि अरे क्या हो रहा है यार, क्या कर दिया हम लोग ने, एक के बाद एक के बाद एक आ रहा है। और एकदम क्लियरली लिख दिया है चाइना ने, no matter how people like Pelosi's act to support Taiwan, they can not stop China's reunification process. आज नहीं तो कल हम तो लेके ही मानेंगे ताइवान को। चाइना एकदम ओपनली बोलने लग गया है कुछ भी कर लो। और आज देखो, अभी थोड़ा देर पहले जो मैंने आप लोगों को कहा, आज तो और गजब किया है। ये देखिए, तो मैंने बताया आप लोग को, China to hold military drills with live fire छह से पंद्रह, दस दिन और बढ़ा दिए। ये आज का आर्टिकल है, छह तारीख से पंद्रह तारीख तक और मिलिट्री ड्रिल करेगा। अगर यही नहीं काफी था तो अभी देखिए, अब तो चाइना, अभी ये दो घंटा पहले का न्यूज है, two hours ago, China to conduct regular military drills. आप बोला अब जाओ, रेगुलर करूँगा मैं। अभी तो चार दिन दस दिन बोला था, अब डेली वहाँ पे प्रैक्टिस करूँगा, डेली वहाँ पे बम चलाऊँगा, डेली सारे हूँ करके जेट जाएँगे, शिप जाएँगे, सब पे लग जाऊँगा। चाइना और येलो सी में भी चालू कर दिया है। मतलब बोलते ना गुस्सा में सब कुछ करे जा रहा है चाइना, और इतना बड़ा एक्शन यहाँ नहीं रुका चाइना, और भी काम कर रहा है। सब दो चार दिनों का घटना है। सोचिए आप लोग किस पैरेलल वर्थ अर्थ में रह रहे हो, कोई आइडिया नहीं है आप लोग को और ना ही जानने का इच्छा है। देखिए और क्या किया उसने, और भी बहुत। चाइना का ताइवान जो छोटू सा है, चाइना बगल में है, सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर ताइवान का चाइना ही है, उसी से माल आता जाता है, बहुत सारा आता है। Ban on sand exports, ban fish and fruits import, China is punishing Taiwan, और उसके ऊपर पनिशमेंट दिए जा रहा है। गुंडागर्दी हो रहा है तो यही हो रहा है एकदम जोर शोर से। अब ताइवान की जो प्रीमियर है, शी इज अ लेडी, वो बोली I call on international community to support us, हम लोग को हेल्प करो, ये क्या हो रहा है। इंडिया भी कोई भी साइड नहीं ले रहा है, क्योंकि इंडिया साइड नहीं ले सकता, क्योंकि हम लोग ने ताइवान को मानते ही नहीं है। मैंने कहा Taiwan not as a country we accept, तो उसको एक्सेप्ट ही नहीं है। China, India is maintaining a studied silence and not reacting at all. इतना मैंने कहा मल्टीपल, आज तो और प्लेन आए हैं और तो उसे बोल दिया कि अब तुम रेगुलर कर दे। पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना जो बड़ा मेनलैंड चाइना है, वो food bit, food products, titbits, biscuit सब बैन कर दे रहा है ताइवान से। ताइवान का इकोनॉमी को बहुत बुरी तरह से सफर करवा रहा है। हाँ, ये है नैन्सी पेलोसी जो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड वाली है the ताइवान ताइवान की प्रीमियर। अब चाइना ने नैन्सी पेलोसी के ऊपर भी बहुत सैंक्शन लगा दिए हैं। देखिए मैंने क्या कहा, चाइना ताइवान को कोई एक्सेप्ट ही नहीं करता, तेरह चौदह कंट्री जो छोटे छोटे आइलैंड है उनको छोड़ के। ताइवान ओलंपिक्स और एशियन गेम में पार्टिसिपेट ही नहीं कर सकता। आप लॉजिक लगाइए ना, अगर महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र क्या ओलंपिक्स में खेल सकता है क्या? नहीं। यूपी खेल सकता है क्या? ना। इंडिया खेलता है, क्योंकि महाराष्ट्र तो is a part of Taiwan, India. Maharashtra UP are part of India, only India can participate. इसी तरह से वन चाइना पॉलिसी में चाइना बोलता है हम ही मेन है, ताइवान को कैसे तो पार्टिसिपेट करने दोगे? फिर भी किसी तरह कॉम्प्रोमाइज करके किया गया। ताइवान का टीम जाता है खेलने ओलंपिक्स एशियन गेम्स, बट उसके अंदर वर्ड ताइवान नहीं लिखना अलाउड है, चाइना अलाउ नहीं करता, चाइनीज ताइपे करके अलाउ करता है, तभी उसके अंदर पार्टिसिपेट करता है। It participate as a different nation but not under the name of Taiwan, Chinese Taipei होता है। तो ये जो अभी बताया, अब देखिए और आफत इसको लेके क्या कर रहा है चाइना, क्या कर रहा है चाइना, क्या कर रहा है कनाडा, अमेरिका, यूरोप बोल रहा है क्या तुम इतना बमबारी कर रहा है, ठीक बात है, ভালো হচ্ছে না, এসব করবো না। चाइना बोल रहा है अच्छा ভালো হচ্ছে না, আরো করবো, আরো করবো, যা করা আছে করে নাও। चाइना बुला लिया कनाडा का एम्बेसडर को कि आप लोग जो कमेंट कर रहे हो ठीक नहीं है, जब ताइवान कंट्री नहीं है तो हम तुम क्यों बोल रहे हो सब बात। अमेरिका बुला लिया चाइनीज एम्बेसडर को, तुम एक्सेसिव ये प्रैक्टिस कर रहे हो, मत करो। चाइना कैंसिल कर दिया यूएसए का कोऑपरेशन डील, बातचीत हो रहा था कई चीज को लेके, चाइना बोला हम यूएसए से बात करना बंद कर देगा। चाइना मीटिंग बैन कर दिया, बंद कर दिया जापान के साथ, क्योंकि बोला तुम लोग ताइवान का सपोर्ट कर रहे हो। बहुत बहुत बड़ा इश्यू होते जा रहा है। और मैंने क्या कहा, सबसे बड़ा चीज क्या है, अगर हम आप लोग से पूछे ये सारा प्रॉब्लम जो अभी करंट प्रॉब्लम आया है इसका कौन रिस्पॉन्सिबल है, हम आपको चार ऑप्शन अगर देता है तो चार ऑप्शन में से किसको आप लोग मानोगे? Which four which four America को गलती मानोगे, चाइना का गलती मानोगे, ताइवान का मानोगे कि बैड लक का मानोगे? जल्दी जल्दी चैट में लिख के बताइए कि अगर हम आपको पूछे कि ये पूरा जो आफत हो रहा है, अभी जो करंट फ्लेयर अप हुआ है, इसका रिस्पॉन्सिबिलिटी किसको देंगे? अमेरिका को, चाइना को, ताइवान को कि बैड लक को? अब बहुत जनों ने आंसर दिया है, लेकिन देखिए मैं आपको बताता हूँ, क्या अब हमको एक तो आंसर दीजिए, क्या सब कुछ बहुत अच्छा अच्छा पहल नौपानी आप लोग आंसर दे रहे हैं, लेकिन मेरे को लेट मी क्या, एक मेरे को एक और चीज बताइए, क्या everything is fair in the world? क्या सब कुछ लॉफुली होता है? क्या we live in utopian world? सब कुछ सही होता है, कोई अनलॉफुल चीज नहीं होता, कोई इलीगल चीज नहीं होता, मॉरली एथिकली सब कुछ यस या नो? क्या everything goes according to the books? क्या सब कुछ होता है अकॉर्डिंग टू द बुक्स या नहीं होता है? नहीं होता है। बहुत चीज अनफेयर होता है, करना ही पड़ता है भाई एडजस्ट करने के लिए। तो अब हम आपको बताता है।
याद रखिएगा दोनों चीज हम जो पूछा, कौन रिस्पॉन्सिबल है इस झमेला के लिए, अभी का झमेला के लिए, और मैंने क्या पूछा, क्या everything is fair in this world. आप लोग ने मैक्सिमम आदमी लोगों ने कहा नहीं फेयर, हम लोग ही गलत काम करते रहते हैं ज्यादा दिन, तो fair, just, equitable, ethical, morally सब कुछ करेक्ट नहीं होता, ठीक है। अब हम आपको बता, that is why I say attend these sessions, these are very important. हम लोग को दिख रहा है अमेरिका का गलती है, चाइना का गलती है, बैड लक का गलती है, पर आप लोग को पता है इस पूरा जो फ्लेयर अप हुआ है उसमें सबसे बड़ा गलती है ताइवान का। आप लोग को लगेगा ताइवान का कैसे गलती हो सकता है, वो तो बेचारा सफर कर रहा है। देखिए हम लोग का ऑटोमेटिक आदत है कि अंडरडॉग्स को हम लोग सपोर्ट करते हैं, कि जो हार रहा हो तो जो बड़ा है और छोटा है तो अपन को लगता है छोटा ही गलत होगा, छोटा ही सही है, बड़ा गलत है, वो बुली कर रहा है। हम लोग को लगता है बुली कर रहा होगा, बट एक चीज अब हम आपको बता, ताइवान का गलती है फ्लेयर अप करने में। See the other side, that is why you should attend this session. ये आप लोग को अदर साइड, हम लोग को क्या है ना, BBC, New York Times, CNN, America, European narrative पता चलता है, उन्हीं का चीज हम लोग को बताया जाता है, तो हम लोग उसी का समझते हैं। और ताइवान छोटू सा है तो हम लोग को लगता है वही गलत है, नहीं वही सही है, चाइना बदमाशी कर रहा है, जिस तरह यूक्रेन में लगता था, बट नहीं, there is other part of the story. ध्यान से सुनिएगा, हम आपको बता रहे हैं, Taiwan is to be faulted for this, this current flare up, उसका बड़ा गलती है। एक बात बताइए आपको, आप एक मोहल्ले में रहते हो, वहाँ का गली का एक तो गुंडा है या गली का एक ग्रुप ऑफ गैंग है, आपको पता है कि आपको रहना उसी गली में है, आपको पता है उसी मोहल्ले में रहना है, तो आप क्या उस गली के गुंडे लोग से लड़ाई करके रहोगे? अगर कोई पत्रकार, जर्नलिस्ट, कोई हीरो जैसे मूवीज में आता है, वो अगर आके बोलता है कि मैं आपको सपोर्ट करूँगा, आप डरिए मत, मैं हमेशा आपके साथ खड़ा हूँ, तो गली का गुंडा क्या बोलता है? उन लोग क्या बोलते हैं गैंग मेंबर, अरे लोग दो चार दिन है, पाँच दिन है, दस दिन है, कब तक रहोगे, रहना तो हमारे साथ ही पड़ेगा। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग वो हीरो से, जर्नलिस्ट से, पत्रकार से, जज से दूर रहना चाहते हैं कि भाई हम लोग को रहना यहाँ पे है, पानी में रह के मगरमच्छ से क्या लड़ाई करना, जे जब वो जंगल में रहना है तो शेर के साथ तो ठीक से रहना ही पड़ेगा ना। तो पॉइंट ये है, मैंने अभी आपको कहा एथिकल मॉरली सोचिएगा, एवरीथिंग is not fair. तो अगर आपको रहना वहीं पे है और वहाँ का गुंडा चाइना है, फिर उससे लड़ाई किया ही क्यों? नैन्सी पेलोसी को बुलाया ही क्यों तुम? तुम नैन्सी पेलोसी को बुलाता ही नहीं, चाइना गुस्सा होता ही नहीं, तो क्या होता? आज तुम अपने वो टा-, वो तो Nancy Pelosi tata bye bye करके चली गई, वो अपना वहाँ पे चली गई, डेमोक्रेसी का झंडा टांग के कि democracy democracy democracy, we love our friends, we love, but suffer कौन कर रहा है? ताइवान खुद सफर कर रहा है। वहाँ का एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैन में प्रॉब्लम होने लग गया। ताइवान सबसे बड़ा सेमीकंडक्टर का 60-70% शायद सेमीकंडक्टर जो चिप्स होते हैं जो हम लोग के फोन, डिजिटल गाड़ी वाड़ी में लगता है, वो वही बनाता है, पूरा दुनिया में एक्सपोर्ट होता है, वही चीज अटक जाएगा क्योंकि चाइना बदमाशी कर रहा है, वहां पे प्लेन्स नहीं जाएंगे, शिप जाने में डरेंगे, इंश्योरेंस कॉस्ट बढ़ जाएगा, जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते थे वो चाइना से इतना बड़ा वो उसको बदमाशी करने लगेगा। तो होगा क्या ये सब चीज से? कौन सफर कर रहा है? चाइना, चाइना, चाइना नहीं सफर कर रहा है, अमेरिका, ताइवान सफर कर रहा है। तो उसको बुलाना ही नहीं चाहिए तारा भाई। तुम्हारा, तुमको पता है कि अब अच्छा छह महीना पहले भी अगर होता तो बात था, हम लोग ने देख लिया कि छह महीना में हुआ क्या। एग्जाम्पल है डिट्टो कॉपी रशिया यूक्रेन का। यूक्रेन को सबको ही बोला हम तुम्हारे साथ है, तुम आगे बढ़ो। जेलेंस्की पागल की तरह आगे बढ़ गया और क्या देखा लास्ट में कि वो अकेला रह गया और रशिया आके उसको मारता गया। अमेरिका यूरोप बोला हम लोग तुमको हेल्प करेगा, कुछ हेल्प भी करे, होगा क्या? किसका कंट्री डिस्ट्रॉय हुआ? यूक्रेन का। किसके आदमी लोग मरे? यूक्रेन के। किसके आदमी लोग भागे अपने कंट्री से? यूक्रेन के। किसका इकोनॉमी खत्म हुआ? यूक्रेन का। सब कुछ यूक्रेन अपना सब बर्बाद कर दिया रशिया से लड़ने में। चाहे वही रशिया गुंडा था, बट क्या फायदा हुआ उसका उससे लड़के अपने आप को खता डेमोक्रेसी और इंडिपेंडेंस को लेके फायदा क्या हुआ? वो एग्जाम्पल हम लोग के सामने है। यही चीज ताइवान में होगा कि ताइवान बेचारा चिल्ला चिल्ली करता रहेगा कि हम ये करेगा वो करेगा, अमेरिका यूरोप बोलेगा we are ready to support you, last में क्या होगा? ताइवान ही सफर करेगा। तो मैंने, मैं ये नहीं बोला कि देखिए कि ताइवान है, ये बहुत पुराना पेच है लाइफ का। चाइना जैसे इंडिया पाकिस्तान कश्मीर है, South Korea North Korea, Israel Palestine है, उसी तरह चाइना ताइवान ऐसा झमेला है जो कभी सोल्यूशन होगा ही नहीं। तो उसके लिए झमेला क्या करना? इनफैक्ट चाइना ने बोला मैं ताइवान को ले लूंगा अपने साथ 2049 तक, बाय हुक और बाय क्रुक, साम दाम दंड भेद, मैं किसी ना किसी तरह ताइवान को अपने अंदर इंक्लूड कर लूंगा। वो बोल चुका है रीयूनिफिकेशन होगा, बट वो 2049 तक बोला था 2000। और इन्होंने क्या किया, इन्होंने चाइना को रेडीमेड एक्सक्यूज दे दिया, सेल्फ गोल कर दिया कि भाई आजा और हम लोग को, हम लोग का के ऊपर अटैक कर दे। जो चीज 2049 तक होना तो था ही, वो 2023-24 में ही हो जाएगा। चाइना को सेल्फ, चाइना को एक तो रेडीमेड एक्सक्यूज मिल गया। आप ताइवान ने आ बैल मुझे मार नहीं किया, आ बैल मुझे मार क्या होता है, बैल को उकसाना कि मेरे पास आओ, यहाँ पे उल्टा खुद ही जाके बैल से टकरा गए। क्या पागलपन है। वो बोलते ना अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मारना, पाँव पे कुल्हाड़ी नहीं मारा, कुल्हाड़ी को पाँव पे मार दिया उन्होंने, सॉरी कुल्हाड़ी को पाँव पे नहीं मारा, पाँव को कुल्हाड़ी में मार दिया। बताइए क्या पागलपन किया, उसके ही आदमी लोग सफर कर रहे हैं बुरी तरह। अच्छा बोलता है हम लोग हेल्प कर, जर्मनी बोला है ताइवान तुम आगे बढ़ो, we are ready to help you. है जर्मनी हेल्प करेगा? Germany himself is helpless. Helpless आदमी किसको हेल्प करेगा? उसको तो पता नहीं है विंटर है इसका भी, उसको गैस, नेचुरल गैस और ये चाहिए, सब एनर्जी चाहिए रशिया से, वो उसके मोहताज है, उसका इकोनॉमी बर्बाद हो रहा है, वो बोलते हैं ताइवान अब तुमको हेल्प करेगा। मतलब क्या नॉनसेंस है। डिप्लो हम लोग को ये सब नहीं सुनाई देगा। यही हम लोग का सेशन का एक्स फैक्टर है। हम आपको बार बार बोला कि जब तक मेरे सेशन में कोई एक्स्ट्रा चीज नहीं होगा हम सेशन देने नहीं आएगा। इसीलिए हम आप लोग को बताया, सब कोई को अमेरिका चाइना लगता है कि हम लोग वही देखे चाइना, क्या चाइना हर चीज में विलेन होगा, चाइना हर चीज में, रशिया हर चीज में विलेन होगा, ऐसा बात नहीं है। सबके पीछे आर्गुमेंट्स होते हैं, सबके पीछे रीजन होते हैं। अब क्या हो रहा है, सेमीकंडक्टर जो है उसको प्रॉब्लम आने लग जाएगा कि सबके अंदर कि भाई सेमीकंडक्टर का चिप्स के अंदर, इसीलिए बोलते हैं ना यूएसए ने पहले अफगानिस्तान को बर्बाद किया, फिर यूक्रेन को, अब ताइवान को। अमेरिका का बहुत बड़ा गलती है, as I said always, America का तो रहेगा ही रहेगा, उसका अपना बेस्ट इंटरेस्ट है, पर ताइवान ने सेल्फ गोल किया ही क्यों? अब चाइना बोलता है हम ड्रिल करेगा, ये करेगा। पेलोसी हैज हैंडेड, ये देखिए अभी आया, Pelosi has handed Xi, Xi Jinping is the president premier of China, an alibi to invade Taiwan and blame it on the US. सोचिए कितना सिंपल, नैन्सी पेलोसी को 10 घंटा 12 घंटा पे रही, मिला क्या आके, और बरसी पूरा ताइवान को बर्बाद हो गया। अब ताइवान, CHINA TAIWAN सब लग गए हैं, सब वो बोलता এটা ভালো হচ্ছে না, এটা ভালো হচ্ছে না, এটা ভালো হচ্ছে না, এটা चाइना बोलता अच्छा ভালো হচ্ছে না, আর नाও ए आर आर चले वो। इसलिए हम बोला ये सब स्टोरी जानिए, ये सब लेटेस्ट इतना कुछ हो रहा है इसके अंदर कोई हिसाब ही नहीं है। देखिए हार्ड स्किल जो आप पढ़ाई कर रहे हो, hard will get you hired but soft will get you promoted. यही सब जो चीज जानते हो, ये सब नॉलेज है, यही सब एक्स्ट्रा है। वो स्टीव जॉब जिसने एप्पल का फाउंडर जो बनाया, उसने कहा the most powerful person in the world is the storyteller. जो स्टोरी अच्छा बताता है वो मोस्ट पावरफुल पर्सन है। इसका मतलब ये नहीं कि मैं बहुत पावरफुल हूँ, बट हाँ आप लोग अगर इस एज में छोटा छोटा ये सब सीख जाओगे, जान जाओगे, तो आप लोग को पता नहीं कहाँ से कहाँ जा सकते हो आप लोग। ये देखिए, ये आर्टिकल आया न्यूयॉर्क टाइम्स में, younger Taiwanese worried about the future. अगर आप ताइवान में हो, अगर आप सपोज आप ताइवान में रहते हो तो आपको दुखी नहीं होगे। आप सोचोगे क्या कर दिया यार, हम लोग का जिंदगी अच्छा चल रहा था, अब सारा दिन प्लेन उड़ रहे हैं, मिसाइल्स आ रहे हैं, वो बैन कर दे रहा है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैन हो रहा है। अब आप, अब आपको जाना है, सपोज ताइवान विजिट करना है बिजनेस के लिए, आप नहीं जाओगे, बोलेंगे हम नहीं करना। वहाँ से शिपमेंट आएगा तो उसका इंश्योरेंस कॉस्ट बढ़ जाएगा, शिप लोग का खर्चा बढ़ जाएगा, कॉस्ट बढ़ जाएगा। यंगर ताइवान बोले क्यों पंगा किया, उन लोग उल्टा चिल्ला रहे हैं, ताइवान पीपल लोग चिल्ला रहे हैं बैठ के ताइवान में कि get out Pelosi, what have you created, please leave us alone. But ये सब हम लोग को नहीं दिखाया जाएगा, हम लोग को दिखाया जाएगा ये। सोचिए।
नैन्सी पेलोसी ताइवान जाने के बाद साउथ कोरिया गई। अब साउथ कोरिया बगल में ही हम दिखा रहे हैं, मैं आपको दिखाया था, वापस दिखा रहा है। साउथ कोरिया का प्रेसिडेंट गेम खेल गया। वो बोला, मैं वेकेशन पे हूँ, मैं अभी नहीं मिल सकता हूँ। मेरी सोचिए, नैन्सी पेलोसी गई but did did North Korea president did not meet Nancy Pelosi to appease China. वो बोला, मैं छुट्टी पे मिलूँगा ही नहीं। ये ये स्मार्ट प्ले हुआ ना। अब ये भीख मांग रही है कि हमको सपोर्ट करो, हमको सपोर्ट करो, ये करो। क्या होगा उस सच से? How China is punishing Taiwan और उसका बैंड बजा देगा। ताइवान इतना बड़ा, अब तो मल्टीपल मल्टीपल आए जा रहे हैं, चारों तरफ़ से घेर के खड़ा हो गया है। बच्चू जाएगा कहाँ? What was the point in creating such a mess God only knows अब मैं आप लोग के ऑडियो ऑन करूँगा, आप लोग कोई भी क्वेश्चन, इसलिए मैंने आप लोगों को कहा कि सेशंस अटेंड करिए, सबको बांटिए। देखिए आधी घंटा का सेशन होता है, हम लोग इतने छोटे छोटे बच्चे लोग को, ये देखिए हैदराबाद में इतने छोटे छोटे बच्चे लोग को हम लोग सेशंस करा रहे हैं, वो इन लोग को, ये देखिए ये डॉन बॉस्को के एनजीओ है उनको करा रहे हैं, ये बंगाल के एक जो स्कूल है उनको करा रहे हैं। सोचिए आप लोग इस एज में कर रहे हैं, उन लोग बच्चा लोग इस किस एज में कर रहे हैं, आठ साल से अस्सी साल सबको अटेंड कर सकते हैं। कुछ ना कुछ करके दिखाएँगे। बोलते हैं ना, खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से कुछ पूछे, बता तेरी रजा क्या है। ठोको ताली, ठोको ताली, ठोको ताली। चलिए अब आप लोगों का कोई क्वेश्चन?